मुजफ्फरपुर गोरखपुर रूट पे चल रही कुछ ट्रेनों के मार्ग परिवर्तन किया गया है। और आप सभी को बता दें कि कुछ ट्रेनें जो हैं अब सिवान थावे कप्तानगंज के रास्ते गोरखपुर रूट पे चलने वाली हैं। कौन कौन सी ट्रेनें शामिल हैं इसमें हम आपको बता दें तो दरभंगा नई दिल्ली क्लोन एक्सप्रेस जो कि अब थावे और कप्तानगंज के रूट से चलाई जाएंगी, और कौन कौन सी और भी ट्रेनें हैं जो इस रूट पे चलने वाली है वो तमाम जानकारी आपको हम इस वीडियो में देने वाले हैं।
9 जून को दरभंगा से खुलने वाली 02569 दरभंगा नई दिल्ली क्लोन स्पेशल परिवर्तन मार्ग सिवान थावे कप्तानगंज गोरखपुर के रास्ते चलेगी। 9 व 10 जून को नई दिल्ली से खुलने वाली 02570 नई दिल्ली दरभंगा क्लोन स्पेशल अपने परिवर्तित मार्ग गोरखपुर कप्तानगंज सिवान थावे के रास्ते चलेगी। 9 जून को नई दिल्ली से खुलने वाली 02564 नई दिल्ली बरौनी क्लोन स्पेशल गोरखपुर कप्तानगंज सिवान थावे के रूट से चलेगी। 10 जून को जयनगर से खुलने वाली 74673 जयनगर अमृतसर शहीद एक्सप्रेस सिवान थावे कप्तानगंज गोरखपुर के रास्ते चलेगी। 9 जून को लखनऊ से खुलने वाली 15204 लखनऊ बरौनी एक्सप्रेस, ये भी आपको गोरखपुर सिवान थावे कप्तानगंज के रूट पे चलेगी। 9 जून को लालगढ़ से खुलने वाली 15910 लालगढ़ डिब्रूगढ़ अवध असम गोरखपुर कप्तानगंज थावे सिवान के रास्ते चलेगी। 10 जून को सहरसा से खुलने वाली 12203 सहरसा अमृतसर गरीब रथ, ये भी सिवान थावे कप्तानगंज के रास्ते चलेगी। 10 जून को नई दिल्ली से खुलने वाली 12566 नई दिल्ली दरभंगा बिहार संपर्क क्रांति एक्सप्रेस, ये भी गोरखपुर कप्तानगंज थावे सिवान के रास्ते चलेगी। 10 जून को आनंद विहार से खुलने वाली 04028 आनंद विहार सहरसा स्पेशल गोरखपुर कप्तानगंज थावे सिवान के रास्ते ये भी चलेगी। 9 जून को ग्वालियर से खुलने वाली 04137 ग्वालियर बरौनी स्पेशल परिवर्तित मार्ग गोरखपुर कप्तानगंज थावे सिवान के रास्ते चलेगी। 10 जून को बरौनी से खुलने वाली 04061 बरौनी दिल्ली स्पेशल सिवान कप्तानगंज थावे के रास्ते ये भी चलेगी। 10 जून को बरौनी से खुलने वाली 04138 बरौनी ग्वालियर स्पेशल, ये भी सिवान कप्तानगंज गोरखपुर थावे के रास्ते ये भी चलेगी। 8 जून को दिल्ली से चलने वाली इस तरह की तमाम जो भी गाड़ियां हैं ये परिवर्तित मार्ग थावे कप्तानगंज रूट पे चलेगी। गोरखपुर भटनी रेलखंड पर होनी है नॉन इंटरलॉकिंग, जिसके कारण कई सारे ट्रेनों के रूट को चेंज कर दिया गया है। और कौन कौन सी ट्रेन है और किस किस रूट पे चलने वाली हैं ये तमाम जानकारियां अभी आप सभी को इस वीडियो में मिल चुका होगा। CPRO ने शुक्रवार को इसकी अधिसूचना जारी की कि 9 जून को दरभंगा से खुलने वाली कई सारी ट्रेनों के रूट जो हैं वो डाइवर्ट किए जाएंगे और जो भी ट्रेनें चलेंगी वो सिवान थावे कप्तानगंज के रास्ते से चलाई जाएंगी।
ऐसा होता कि अगर थावे से ही सारी ट्रेनें चलती, कितना अच्छा होता कि जो अभी ट्रेनें गुजर रही हैं ये काश थावे से चलती। थावे से लंबे समय से मांग रहा है कि यहाँ से दिल्ली और गोरखपुर के लिए हमेशा हमेशा के लिए ट्रेन चलाई जाए। हालांकि साप्ताहिक ट्रेनें यहाँ से चल रही हैं अभी फ़िलहाल में, लेकिन वो कब तक चलेंगी इसकी कोई गारंटी नहीं है। हो सकता है कुछ दिनों बाद उन्हें फिर बंद कर दिया जाए। लेकिन यहाँ से हमेशा मांग रहा है कि थावे से दिल्ली, मुंबई, गुजरात, अयोध्या के लिए बड़े बड़े शहरों के लिए यहाँ से ट्रेनें चलाई जाए। लंबे समय से लोगों का मांग उठते रहा है और यहाँ के लोग बहुत ज़्यादा बड़े शहरों में पलायन करते हैं नौकरियाँ पाने के लिए और उन्हें दूर दराज जाके ट्रेनों को पकड़ना पड़ता है। यहाँ से दिल्ली की ट्रेनें न होने के कारण सिवान और गोरखपुर स्टेशनों पे जाने पे मजबूर हो जाते हैं यहाँ के लोग। बस की मनमानी पैसे अधिक वसूले जाते हैं, फिर भी लोग यहाँ से गोरखपुर और सिवान जाते हैं और वहाँ से अपनी दिल्ली और पंजाब और बाकी बड़े शहरों के लिए वहाँ से ट्रेनें वो उनको मिल पाती है। लेकिन सवाल ये उठता है कि लंबे समय से थावे से मांग रहा है कि यहाँ से चलाई जाए। अभी जो आपने इस वीडियो में देखा कि कुछ ट्रेनों के मार्ग परिवर्तन किए गए हैं इस रूट पे, ये बड़ी खुशी की बात है कि हमारे इस रूट पे कम से कम इतनी बड़ी बड़ी सुपरफास्ट ट्रेनें यहाँ से गुजर रही हैं। लोग देख के काफ़ी प्रसन्न हो रहे हैं और खुश भी हो रहे हैं। लेकिन आपको बता दें कि यह ट्रेन जो है हमेशा के लिए अगर इस रूट पे चलाई जाती तो कितना अच्छा होता। थावे से कहाँ कहाँ की ट्रेनें होनी चाहिए ये आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।